उत्पत्ति ग्रंथ अध्याय छियालीस। इस्राएल ने अपनी समस्त संपत्ति के साथ प्रस्थान किया और बेर्शेबा पहुंचकर अपने पिता इसहाक के ईश्वर को बलि चढ़ाई। ईश्वर ने रात को एक दिव्य दर्शन में इस्राएल से कहा, याकूब, याकूब। और उसने उत्तर दिया, मैं प्रस्तुत हूँ। तब ईश्वर ने कहा, मैं ईश्वर तुम्हारे पिता का ईश्वर हूँ। मिस्र देश जाने से मत डरो, क्योंकि मैं वहाँ तुम्हारे द्वारा एक महान राष्ट्र उत्पन्न करूँगा। मैं स्वयं तुम्हारे साथ मिस्र देश जाऊँगा और तुमको फिर वहाँ से निकाल लाऊँगा। यूसुफ तुम्हारे मरने पर तुम्हारी आँखें बंद कर देगा। याकूब बेर्शेबा से चला गया। इस्राएल के पुत्रों ने अपने पिता याकूब, अपने छोटे बच्चों और अपनी पत्नियों को उन रथों पर चढ़ाया जिन्हें फिरौन ने उन्हें ले आने के लिए भेजा था। वे अपना पशुधन और जो कुछ उन्होंने कनान में एकत्र किया था वह सब अपने साथ ले गए। याकूब अपने सब वंशजों के साथ मिस्र देश पहुँचा। वह अपने पुत्रों और पौत्रों, अपनी पुत्रियों और अपनी पौत्रियों, अपने सब वंशजों को मिस्र ले आया। जो इस्राएली अर्थात याकूब और उसके वंशज मिस्र आए उनके नाम इस प्रकार हैं। याकूब का पहलौठा रूबेन। रूबेन के पुत्र हनोक, पल्लू, हेस्रोन और कर्मी। सिमियोन के पुत्र यमूएल, यामीन, ओहद, याकिन, सोहर और कनानी पत्नी से उत्पन्न शाऊल। लेवी के पुत्र गेर्शोन, कहात और मरारी। यूदा के पुत्र एर, ओनान, शेला, पेरेस और जेरह। लेकिन एर और ओनान कनान में ही मर चुके थे। पेरेस के पुत्र हेस्रोन और हामूल। इस्साकार के पुत्र तोला, पुव्वा, याशूब और शिमरोन। जबूलोन के पुत्र सेरेद, एलोन और यहलीएल। ये लेआ के पुत्र थे जो पद्दन अराम में याकूब को हुए थे। इनके सिवा उसकी पुत्री दीना। इन सभी पुत्र पुत्रियों की संख्या तैंतीस थी। गाद के पुत्र सफोन, हग्गी, शूनी, एसबोन, एरी, अरोदी और अरेली। आशेर के पुत्र यिम्ना, यिशवा, यिश्वी, बरीया और इनकी बहन सेरह। बरीया के पुत्र हेबेर और मल्कीएल। ये उस जिल्पा के पुत्र थे जिसे लाबान ने अपनी पुत्री लेआ को दिया था। याकूब से उसे सोलह पुत्र हुए। याकूब की पत्नी राहेल के पुत्र यूसुफ और बिन्यामीन। मिस्र देश में यूसुफ के मनश्शे और एफ्राइम नामक पुत्र हुए।
ये ओन के याजक पोटीफेरह की पुत्री आसनत से उत्पन्न हुए थे। बिन्यामीन के पुत्र बेला, बेकेर, अशबेल, गेरा, नामान, एही, रोश, मुप्पीम, हुप्पीम और अर्द। ये राहेल के पुत्र हैं जो याकूब से उसे उत्पन्न हुए। इनकी कुल संख्या चौदह थी। दान का पुत्र हुसीम, नफ्ताली के पुत्र यहसीएल, गूनी, यसेर और शिलेम। ये उस बिल्हा के पुत्र थे जिसे लाबान ने अपनी पुत्री राहेल को दिया था। याकूब से उसे सात पुत्र हुए। याकूब के वंशज जो उसके साथ मिस्र आए, उनकी कुल संख्या उसके पुत्रों की पत्नियों को छोड़कर छियासठ थी। यूसुफ के दो पुत्र मिस्र में पैदा हुए थे। इस प्रकार याकूब के घराने के सब व्यक्ति जो मिस्र आए थे, कुल मिलाकर सत्तर थे। याकूब ने यहूदा को अपने आगे भेजकर यूसुफ से निवेदन किया कि वह गोशेन में उससे मिलने आए। जब वे गोशेन पहुँचे तो यूसुफ अपना रथ मंगाकर अपने पिता इस्राएल से मिलने के लिए गोशेन गया। अपने पिता से मिलकर उसने उसे गले लगा लिया और उससे लिपट कर वह देर तक रोता रहा। इस्राएल ने यूसुफ से कहा, अब तो मैं सुखपूर्वक मृत्यु की प्रतीक्षा करूँगा, क्योंकि मैं फिर तुम्हारे दर्शन कर सका और जान गया हूँ कि तुम जीवित हो। इसके बाद यूसुफ ने अपने भाइयों और अपने पिता के परिवार वालों से कहा, अब मैं जाकर फिरौन से यह कहूँगा कि मेरे भाई और मेरे पिता के घर के लोग जो कनान देश में रहते थे, मेरे पास आ गए हैं। वे लोग भेड़ बकरियाँ चराते थे और अपनी भेड़ बकरियाँ, अपनी गायें और अपना सब सामान ले आए हैं। जब फिरौन तुम लोगों को बुलवा कर तुमसे पूछे कि तुम लोग क्या काम करते हो, तो तुम इस प्रकार उत्तर देना कि हम आपके सेवक बचपन से ढोर डांगर ही चराते आ रहे हैं। हम और हमारे पुरखे भी यही करते आए हैं। ऐसा इसलिए कहोगे जिससे तुम गोशेन प्रांत में ही रह सको, क्योंकि मिस्र के लोग सब भेड़ बकरियाँ चराने वालों को नीची दृष्टि से देखते हैं। अध्याय सैतालीस। फिरौन के पास जाकर यूसुफ ने उससे कहा, मेरे पिता और मेरे भाई कनान से अपनी भेड़ें, गायें और सारा सामान लेकर गोशेन प्रांत आ गए हैं। उसने अपने भाइयों में से पाँच को लेकर उनको फिरौन के सामने प्रस्तुत किया। फिरौन ने उसके भाइयों से पूछा, तुम लोग क्या काम करते हो? उन्होंने फिरौन को उत्तर दिया, हम आपके दास अपने पूर्वजों के समान पशु चराते हैं।
फिर उन्होंने फिरौन से कहा, हम इस देश में कुछ समय तक ही रहने आए हैं, क्योंकि आपके दासों के पशुओं के चरने के लिए वहाँ कोई चरागाह नहीं रह गया और कनान देश में जोरों का अकाल पड़ रहा है। आप कृपा कर अपने इन दासों को गोशेन प्रांत में बसने दे। फिरौन ने यूसुफ से कहा, तुम्हारे पिता और तुम्हारे भाई तुम्हारे पास आ गए हैं। मिस्र देश तुम्हारे सामने है। देश के सर्वोत्तम भाग में अपने पिता और अपने भाइयों को बसा दो। वे गोशेन प्रांत में बस जाएं और तुम उनमें से जिनको योग्य समझते हो उन्हें मेरे पशुधन का अधिकारी नियुक्त कर दो। इसके बाद यूसुफ अपने पिता याकूब को अंदर ले गया और फिरौन के सामने प्रस्तुत किया। याकूब ने फिरौन को आशीर्वाद दिया। तब फिरौन ने याकूब से पूछा, आपकी उम्र क्या है? याकूब ने फिरौन को उत्तर दिया, मैं अपने जीवन के 130 वर्ष पूरा कर चुका हूँ। मेरे जीवन के ये वर्ष बहुत अधिक नहीं हैं और कष्ट में बीते हैं। ये मेरे पूर्वजों के जीवन काल के बराबर नहीं है। याकूब ने फिरौन को फिर आशीर्वाद दिया और फिरौन से विदा लेकर चला आया। इसके बाद यूसुफ ने फिरौन की आज्ञा के अनुसार अपने पिता और अपने भाइयों को मिस्र देश के सर्वोत्तम भाग रामसेस प्रांत में बसा दिया। यूसुफ ने अपने पिता, अपने भाइयों तथा अपने पिता के सारे परिवार के लोगों के लिए उनकी संख्या के अनुसार भोजन आदि का प्रबंध कर दिया। घोर अकाल के कारण उस समय सारे देश में अनाज की कमी थी और इसलिए मिस्र और कनान दोनों अकाल के कारण त्रस्त थे। लोगों द्वारा अनाज खरीदे जाने के कारण मिस्र और कनान देश का सारा रुपया पैसा यूसुफ के पास इकट्ठा हो गया था। यूसुफ ने उसे फिरौन के कोष में जमा कर दिया। जब मिस्र और कनान देश के रुपये समाप्त हो गए, तब सब मिस्री यूसुफ के पास आकर कहने लगे, हमारे पास पैसा नहीं रहा, लेकिन हमें खाना दीजिए। क्या हमें आपके सामने मरना पड़ेगा? यूसुफ ने उत्तर दिया, यदि तुम्हारे पास पैसा नहीं रहा तो मुझे अपना पशुधन दे दो। मैं पशुओं के बदले तुम लोगों को अनाज दूंगा। इसलिए वे यूसुफ के पास अपना पशुधन ले आए और यूसुफ ने उनके घोड़ों, भेड़ बकरियों, गायों और गधों के बदले उन्हें अनाज दिया। इस वर्ष उसने उनके सारे पशुधन के बदले अनाज दिया। जब वह साल बीत गया तो दूसरे साल वे फिर उसके पास आकर कहने लगे, हम अपने स्वामी से यह बात नहीं छिपा सकते कि हमारा पैसा समाप्त हो गया है, हमारा पशुधन भी स्वामी का हो गया है। अब अपनी भूमि और शरीरों के सिवा हमारे पास और कुछ नहीं है।
क्या हम आपके सामने मर जाएं और हमारी भूमि नष्ट हो जाए? आप अनाज के बदले हमें और हमारी भूमि खरीद लें। हम अपनी भूमि सहित फिरौन के दास बन जाएंगे। हमें अन्न दीजिए जिससे हम जीवित रह जाएं, मरे नहीं और हमारी भूमि उजाड़ न हो जाए। यूसुफ ने फिरौन के लिए मिस्र की सारी भूमि खरीद ली, क्योंकि घोर अकाल पड़ने के कारण सब मिस्रवासियों ने अपने खेत बेच दिए। इस प्रकार सारी भूमि फिरौन की हो गई। उसने मिस्र के एक छोर से दूसरे छोर तक सभी लोगों को दास बना लिया। उसने केवल याजकों की भूमि नहीं खरीदी, क्योंकि याजकों को फिरौन से एक निश्चित राशि मिलती थी और वे फिरौन द्वारा निश्चित राशि से अपनी जीविका चलाते थे, इसलिए उन्हें अपनी भूमि नहीं बेचनी पड़ी। यूसुफ ने लोगों से कहा, देखो आज मैंने फिरौन के लिए तुम्हें अपनी भूमि सहित खरीद लिया है। तुम्हें बीज दिया जाएगा और तुम उसे भूमि में बोओगे। तुम्हें कटने के समय फिरौन को पांचवां भाग देना पड़ेगा। शेष चार भाग तुम्हारे खेतों के बीज के लिए, तुम्हारे और तुम्हारे घर वालों तथा बाल बच्चों को खिलाने पिलाने के लिए तुम्हारे होंगे। इस पर उन्होंने कहा, आपने हमारे प्राण बचा लिए हैं, आपकी कृपा बनी रहे, हम फिरौन के दास बने रहेंगे। इसलिए मिस्र की भूमि के संबंध में यूसुफ ने एक नियम बनाया जो आज तक प्रचलित है। उपज का पंचमांश फिरौन का है। केवल याजकों की भूमि फिरौन की नहीं हुई। इस्राएली लोग मिस्र देश के गोशेन प्रांत में बस गए। उन्होंने वहां जमीन जायदाद प्राप्त कर ली। वे फलते फूलते रहे और उनकी संख्या बहुत अधिक हो गई। याकूब मिस्र देश में सत्रह वर्ष और जीवित रहा। इस प्रकार याकूब कुल मिलाकर एक सौ सैंतालीस वर्ष जीता रहा। जब इस्राएल के मरने का समय निकट आया तो उसने अपने पुत्र यूसुफ को बुलवाकर उससे कहा, यदि तुम्हारे हृदय में मेरे लिए स्थान है तो मेरी जांघ के नीचे अपना हाथ रखकर शपथ खाओ कि तुम मेरे प्रति ईमानदार और सच्चे बने रहोगे। तुम मुझे मिस्र में नहीं दफनाना। जब मैं अपने पूर्वजों की तरह मर जाऊं तो मुझे मिस्र से ले जाकर उन्हीं के समाधि स्थान में दफनाना। उसने उत्तर दिया, आपने जैसा कहा है वैसा ही करूंगा। उसने कहा, इसकी शपथ खाओ। इस पर उसने शपथ खाई। फिर इस्राएल अपने पलंग के सिरहाने पर लेट गया।
स्तोत्र ग्रंथ अध्याय उनतीस। तूफान में प्रभु के तेज का प्रदर्शन। ईश्वर के पुत्रों, प्रभु की महिमा का गीत गाओ, उसके सामर्थ्य का बखान करो, उसके महिमामय नाम की स्तुति करो, पवित्र वस्त्र पहनकर उसकी आराधना करो। प्रभु की वाणी जल पर, महासागर की लहरों पर गरजती है। प्रभु की वाणी तेजस्वी है, प्रभु की वाणी प्रतापी है, प्रभु की वाणी देवदारों को चीर देती है। प्रभु लेबनान के देवदारों को चीर देता है। वह लेबनान को बछड़े की तरह कुदाता है और सिय्योन को तरुण भैंस की तरह। प्रभु की वाणी से अग्नि की ज्वाला निकलती है। प्रभु की वाणी जंगल को कपाती है। प्रभु का आदेश के मरुप्रांत को कपाता है। प्रभु की वाणी बलूतों को जोर जोर से हिलाती और जंगल के वृक्षों को नोच डालती है। प्रभु के मंदिर में सब बोल उठते हैं, प्रभु की जय। प्रभु जल प्रलय के ऊपर विराजमान था। प्रभु सदा सर्वदा राज्य करेगा। प्रभु अपनी प्रजा को बल प्रदान करेगा। प्रभु अपनी प्रजा को शांति का आशीर्वाद देगा। संत मत्ती के अनुसार सुसमाचार अध्याय सोलह। फरीसी और सादुकी ईसा के पास आए और उनकी परीक्षा लेने के लिए उन्होंने स्वर्ग की ओर का कोई चिन्ह मांगा। ईसा ने उत्तर दिया, शाम को तुम लोग कहते हो मौसम अच्छा रहेगा क्योंकि आकाश लाल है। सुबह कहते हो आज आंधी पानी होगा क्योंकि आकाश लाल और बादलों से घिरा हुआ है। यदि तुम लोग आकाश की सूरत पहचान सकते हो तो समय के लक्षण क्यों नहीं पहचानते? यह दुष्ट और विधर्मी पीढ़ी एक चिन्ह मांगती है, परंतु नबी योनस के चिन्ह को छोड़कर इसे और कोई चिन्ह नहीं दिया जाएगा। इस पर ईसा उन्हें छोड़कर चले गए। समुद्र के उस पार जाते समय शिष्य अपने साथ रोटियां लेना भूल गए थे। इसलिए जब ईसा ने उनसे कहा, सावधान रहो, फरीसियों और सादुकियों के खमीर से बचते रहो, तो वे आपस में कहने लगे, हम रोटियां नहीं लाए, इसलिए यह ऐसा कहते हैं। यह जानकर ईसा ने उनसे कहा, अल्पविश्वासियों, तुम लोग यह क्यों सोचते हो कि हमारे पास रोटियां नहीं हैं, इसलिए यह ऐसा कहते हैं? क्या तुम अब तक नहीं समझे? क्या उन पांच हजार लोगों के लिए पांच रोटियां तुम्हें याद नहीं है? और तुमने कितने टोकरे भरे थे?
और उन चार हजार लोगों के लिए सात रोटियाँ, और तुमने कितने टोकरे भरे थे? तुम लोग क्यों नहीं समझते कि मैंने रोटियों के बारे में यह नहीं कहा कि फरीसियों और सदूकियों के खमीर से सावधान रहो? तब शिष्य समझ गए थे कि ईसा ने रोटी के खमीर से नहीं, बल्कि फरीसियों और सदूकियों की शिक्षा से सावधान रहने को कहा था। ईसा ने कैसरिया फिलिप्पी प्रदेश पहुंचकर अपने शिष्यों से पूछा, मानव पुत्र कौन है? इस विषय में लोग क्या कहते हैं? उन्होंने उत्तर दिया, कुछ लोग कहते हैं यूहन्ना बपतिस्ता, कुछ कहते हैं एलियस, और कुछ लोग कहते हैं यिर्मयाह अथवा नबियों में से कोई। इस पर ईसा ने कहा, और तुम क्या कहते हो कि मैं कौन हूँ? सिमियोन पेत्रुस ने उत्तर दिया, आप मसीह हैं, आप जीवंत ईश्वर के पुत्र हैं। इस पर ईसा ने उनसे कहा, सिमोन योनस के पुत्र, तुम धन्य हो क्योंकि किसी नीरे मनुष्य ने नहीं बल्कि मेरे स्वर्ग के पिता ने तुम पर यह प्रकट किया है। मैं तुमसे कहता हूँ कि तुम पेत्रुस अर्थात चट्टान हो, और इस चट्टान पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा और अधोलोक के फाटक इसके सामने टिक नहीं पाएंगे। मैं तुम्हें स्वर्ग राज्य की कुंजियां प्रदान करूंगा। तुम पृथ्वी पर जिसका निषेध करोगे, स्वर्ग में भी उसका निषेध रहेगा, और पृथ्वी पर जिसकी अनुमति दोगे, स्वर्ग में भी उसकी अनुमति रहेगी। इसके बाद ईसा ने अपने शिष्यों को कड़ी चेतावनी दी कि तुम लोग किसी को भी यह नहीं बताओ कि मैं मसीह हूँ। उस समय से ईसा अपने शिष्यों को यह समझाने लगे कि मुझे यरूशलेम जाना होगा। नेताओं, महायाजकों और शास्त्रियों की ओर से बहुत दुख उठाना, मार डाला जाना और तीसरे दिन जी उठना होगा। पेत्रुस ईसा को अलग ले गया और उन्हें यह कहते हुए फटकारने लगा, ईश्वर ऐसा ना करें, प्रभु यह आप पर कभी नहीं बीतेगी। इस पर ईसा ने मुड़कर पेत्रुस से कहा, हट जाओ शैतान, तुम मेरे रास्ते में बाधा बन रहे हो। तुम ईश्वर की बातें नहीं बल्कि मनुष्यों की बातें सोचते हो। इसके बाद ईसा ने अपने शिष्यों से कहा, जो मेरा अनुसरण करना चाहता है वह आत्मत्याग करे और अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे हो ले, क्योंकि जो अपना जीवन सुरक्षित रखना चाहता है वह उसे खो देगा, और जो मेरे कारण अपना जीवन खो देता है वह उसे सुरक्षित रखेगा। मनुष्य को इससे क्या लाभ यदि वह सारा संसार प्राप्त कर ले लेकिन अपना जीवन ही गंवा दे? अपने जीवन के बदले मनुष्य दे ही क्या सकता है? क्योंकि मानव पुत्र अपने स्वर्गदूतों के साथ अपने पिता की महिमा सहित आएगा और वह प्रत्येक मनुष्य को उसके कर्म का फल देगा। मैं तुम लोगों से यह कहता हूँ, यहाँ कुछ ऐसे लोग विद्यमान हैं जो तब तक नहीं मरेंगे जब तक वे मानव पुत्र को राज के प्रताप के साथ।